भारत के बड़ी mutual fund कंपनिया तैस समय सीमा पर निवेशकों को उनके पैसे लोटाने में नाकाम रही है। इस पर सेवी ने कोटक Asset Management Company और HDFC Asset Management Company से जवाब मांगा है। ऐसी परिस्तिती को विशेशग्य भारत के लीमन मुवमन का भी नाम दे रहे हैं। एक निवेशक जब mutual fund में निवेश करता है तो उसका उद्देश होता है कि जब निवेश की तैस समय सीमा पूरी हो जाए तो उसे उसका पैसा तुरंथ वापस मिल जाए। पर mutual fund कमपनिया और निवेशकों के बीच ये भरोसा अब तूटता नज़र आ रहा है क्योंकि भारत की कुछ बड़ी mutual fund कमपनिया निवेशकों को ये सुविधा देने में असमर्थ नज़र आ रही है। फंड की कमी के चलते कोटक एसेट मैनेजमेंट कमपनी और HDFC एसेट मैनेजमेंट कमपनी समय पर निवेशकों को उनके पैसे नहीं लोटा पाई है। इस पर Securities Exchange Board of India ने दोनों कमपनियों से इस पर जवाब मांगा है। कोटक महिंद्रा ने निवेशकों से कहा कि उनको पैसे लोटाने में थोड़ी देर हो जाएगी क्योंकि जीक रूप समय पर कोटक एसेट मैनेजमेंट कमपनी को कर्द नहीं चुका पा रही है। वहीं दूसी तरफ देश की सबसे बड़ी म्यूचल फंड कमपनी HDFC मूचल फंड ने निवेशकों के पैसों को खुद ही री इंवेस्ट यानि वापस निवेशकों को नहीं दी गई। निवेशकों से पूछे बिना mutual fund company ये फैसला नहीं ले सकती है विशेशक्यों को डर है कि आने वाले समय में और कमपनियों को नुखसान जहिलना पड़ सकता है जिसके कारण asset management कमपनियों के पास cash की किल्लत हो सकती है इससे अर्थविवस्था वित्य संकत में डूप सकती है जिसे इंडिया का lemon moment भी कहा जा रहा है lemon brothers investment bank 2008 में दिवालिया हो गया था जिसके कारण दुनिया भर में financial crisis आ गई थी सवाल यहां यह है कि अगर आपने bank से किसी तरह का loan लिया है और अगर किसी और के पैसे ना लोटाने के कारण आप समय पर bank का EMI नहीं चुका पाए हैं तो क्या bank आपको महलत देगा और अगर नहीं तो यह कहां तक जायज है कि किसी और के पैसे ना चुकाने के कारण निवेशकों को इसका खामियाजा उठाना पड़े ऐसे में लोग अपने पैसे को निवेश करने से ज्यादा अपने सेविंग्स अकाउंट या घर में रखना पसंद करेंगे समराच शर्मा, Go News